दोस्तों, क्या आपने कभी भारत में हिट एंड रन की घटनाओं के गमीर परिणामों पर विचार किया है? आए नवीनतम परिवान हिट एंड रन कानून के मूल में जाएं, एक महत्वपूर्ण कानून जिसका उदेश इन घटनाओं पर अंकुष लगाना है, इस कानून का जन्म मौजूदा कानूनी धाचे में सुधार की आवशक्ता से हुआ था, जो हिट एंड रन माबनों की बढ कैनल को सब्सक्राइब करें, इस कानून का प्राथमिक लक्ष हिट एंड रन घटनाओं को रोकना है, और यह सुनिश्चित करना है कि ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण घटनाओं के होने पर न्याय तेजी से और निश्वक्ष रूप से किया जाए, कानून तालिका में महत्व लकून बदलाव लाता है, जिसमें सक्त गंड, पीडित मुआफजे के लिए अधिक सुव्यवस्थित प्रक्रिया और सड़त सुरक्षा के बारे में सारवजनिक शिक्षा पर नए सिरे से जोर दिया गया है, ये संशोधन पिछले कानूनों से परियाप बदलाव का संकेत देते हैं, पीडित समर्थन और निवारक उपायों पर अधिक ध्यान केंद्रित करते हैं, नया कानून भारत में हिट एंड रन घटनाओं के मुद्दे को संबोधित करने की दिशा में एक आवश्चक कदम है, क्या होती है हिट एंड रन घटना? कानून की पेचीद्गियों पर गौर करने से पहले यह समझना जरूरी है कि हिट एंड रन की घटना क्या होती है, भारत के नए परिवहन कानून के संदर्व में हिट एंड रन को किसी भी दुर घटना के रूप में परिभाशित किया गया है, जहां घटना के लिए जिम्मे पीडितों को सहायता प्रदान करने पर जोर देता है, हिट एंड रन को समझना जवाब देही की दिशा में पहला कदम है, क्या होंगे कानून के परिणाम, अब जब हम परिभाशा को समझते हैं, तो दन और परिणामों पर चर्चा करने का समया गया है, भारत में नए परिणा में लगभग पांच गुना अधिक है, लेकिन यह वहां नहीं रुपता है, कानून अपराधियों पर छे महिने से दो साल तक की कैद की सजा भी लगाता है, यह केवल छे महिने के पिछले अधिक्तम कार्यकाल से काफी अधिक है, इसके अलावा, कानून ने संभाव पराधियों को रोपने के लिए अन्य दंडात्मक उपायों की शुरुआत की है, उदाहरन के लिए अधालत अपराधी के जाइविंग लाइसेंस को रद करने का आदेश दे सकती है, या हिट एंड रन में शामिल वाहन को भी जब्द कर सकती है, यह पिछले कानूनों से एक बड़ा कदम है, जिसमें इन अतिरिक्त दंडात्मक उपायों का अभाव था, नया कानून एक स्पष्ट संदेश भेजता है, हिट एंड रन अपराधों के गंभी परिणाम होते हैं, यह अब सर्फ जुर्माना और जेल की शर्तों के बारे में नहीं है, नहितार्थ किसी के जीवन को गहराई से और स्थाई रूप से प्रभावित कर सकते हैं, कैसे मिलेगा पीडितों के लिए न्याय? कानून केवल दंड के बारे में नहीं है, यह पीडितों के लिए न्याय और समर्थन सुनिश्चित करने के बारे में भी है, भारत में नए हिट एंड रन कानून वित्तिया राहत मिल सके। यह मुआवजा न केवल चिकित्सा खर्चों के लिए हैं, बल्कि आय के नुकसान और अन्य संबंदित लागतों को भी कवर करता है, यह सुनिश्चित करते हुए कि पीडितों और उनके परिवारों पर अचानक वित्तिया तनाव का बोज ना है कि पीडितों और उनके परिवारों को समय पर आवशक सहायता प्राप्थ हो सकती है। यह सही दिशा में एक कदम है, जो अंधेरे समय के दौरान आशा की किरण प्रदान करता है। कानून यह सुनिश्चित करता है कि हिट एंड रन घटनाओं के पीडितों को उनके हार प सुनिश्चित करने के लिए प्रवर्तन तंत्र की एक सरनी स्थापित की गई है। हिट एंड रन मामलों को समभालने के लिए पूरी तरह से सुसर्जित कानून प्रवर्तन एजंसियां अब पहले से कहीं अधिक सतर्थ हैं। वे अपनी जाट में उन्न तक्नी का लाब उठा रही हैं। जिससे अपराधियों को न्याय दिलाने की उनकी क्षमता मजबूत हो रही है। मजबूत प्रवर्तन रन नीतियों के साथ कानून का उद्देश यह सुनिश्चित करना है कि कोई हिट एंड रन मामला किसी का ध्यान न जाये। कैसे फैलाएंगे कानून के बारे में जागरुकता। अंत में हिट-N-Run घटनाओं को रोकने में जन जागरुकता की भूमिका के बारे में बात करते हैं। नए परिवान कानून का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हिट एंड रन घटनाओं के संभावित जीवन प्रिवर्तनकारी परिनामों के बारे में जन्ता को शिक्षित करना शामिल है। सडकों पर जिम्मेदार ल्यवहार के महत्व पर प्रकाश डालते हुए पूरे भारत में विभिन्न अभियान और शैक्षिक कार्यक्रम शुरू किये गए हैं। यह पहल केवल जानकारी साजह करने के बारे में नहीं है। बलकि में सहानुभूती और जिम्मेदारी की संस्कृती को बढ़ावा देने के बारे में भी है। उनका उद्देश प्रत्तेक सडक उपयोकरता को यह समझाना है कि उनके कार्यों के परिनाम है। और दुरगटना के द्रिश को छोड़ना न केवल अवैद है, बलकि नैतिक रूप से भी गलत है। इन कारेक्रमों के प्रारंभिक मुल्यांकन एक सकारात्मक प्रभाव का सुझाव देते हैं। अधिक लोग अब कानून और उलंगन के साथ आने वाले भारी दंड के बारे में जानते हैं। यहां बढ़ी हुई जागरुकता एक उत्साजनक संकेत है और सुरक्षित सडकों की ओर एक कदम है। शिक्षा और जागरुकता के माध्यम से हम सभी अपनी सडकों को सुरक्षित बनाने में योगदान दे सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों इस तरह के जानकारी पूर्ण वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करे और घंती बटन दबाना न भूले।